हर इंसान को झट झट से सीखना है और अगर आपको भी झट से सीखना है, आप आए हो सही चैनल पर। यह है TRS clips Hindi. Subscribe, click on the bell icon. तो हाल ही में बनारस से लौटा और वहाँ हमने बहुत ज़्यादा रिसर्च की एक टॉपिक पे जिसका नाम है left hand of God. जैसे कहा जाता है right hand of God, left hand of God, तो left hand of God में आ, लोग kala jadu को भी कभी-कभी इंक्लूड कर देते हैं और ये ऑल्टरनेटिव प्रैक्टिसेस को, अघोरा को इंक्लूड कर देते हैं left hand of God में। उसको लेकर आपकी क्या राय है सर?
वेदों में अनेक मार्ग बताए गए अपने भीतर जाने के लिए या अपने अंतरात्मा को ऊपर उठाने के लिए। उनमें ये प्रैक्टिसेस हैं, जैसे तंत्र है, ये शास्त्र विरुद्ध नहीं है, ये शास्त्रों में है, लेकिन ये उसके लिए है जो संसार में थोड़ा ज़्यादा आसक्त है और जो सीधा-सीधा वैराग्य के मार्ग पर नहीं चल सकता। तो शास्त्रों ने कहा कि उन्हीं कामनाओं को लेकर और तुम चलो, लेकिन कुछ ऐसा करो कि तुम धीरे-धीरे ऊपर उठने लग जाओ। तो थोड़ा सा उन उस मार्ग में व्यक्ति को सावधान रहना पड़ता है, क्योंकि मायिक शक्तियों से डील कर रहा है तो खतरा रहता है, कहीं वहाँ पे आसक्त न हो जाए या मार्ग से भड़क न जाए। तो इसीलिए सीधा साधा मार्ग तो प्रेम का है, लेकिन कई लोग उस मार्ग से भी ऊपर उठे, बहुत ऊपर उठे, इसलिए उसका खंडन नहीं करते।
सर, खतरे कैसे होते हैं इस मार्ग में? जो आपने कहा कि खतरे हो सकते हैं अगर आपने उस left hand of God को चुना, तो कैसे कैसे खतरे हो सकते हैं?
देखिए, जैसे अब मान लो लेफ्ट हैंड को तो वो थोड़ा सा और लेफ्ट की तरफ चला जाता है, कुंडलिनी को ही ले लें। ये जो कुंडलिनी है ये एक मटेरियल शक्ति है।
आप एक बार समझा दोगे सर कुंडलिनी क्या होती है?
तो हमारे शास्त्र कहते हैं कि हमारे मेरुदंड में विभिन्न चक्र हैं। तो जैसे योग साधना करते हैं वो सुप्त शक्ति जिसको कुंडलिनी कहते हैं वो जागृत होती है और जागृत होकर ऊपर उठने लगती है। अब वो जैसे ऊपर उठती है, एक एक चक्र को पार करती है, तो विभिन्न प्रकार की सिद्धियां इत्यादि मिल जाती। तो जो लोग उस मार्ग से जाते हैं वो विभिन्न शक्तियों से युक्त हो जा हो जाते हैं, अनुभव करते हैं कि भैया अब ऐसा कर पाते हैं, और एक्सपीरियंसेस भी विभिन्न प्रकार के हो रहे हैं। लेकिन अगर अंतःकरण शुद्ध नहीं किया और शक्ति मिल गई इतनी बड़ी, तो डेंजर आ गया। जैसे एक बच्चा है, आपको बेटा हम तुमको दस करोड़ दे देंगे, तो बच्चा उसका सदुपयोग करेगा या दुरुपयोग करेगा। तो ऐसी शक्ति मिल गई इतनी बड़ी और अंतःकरण की तैयारी नहीं थी, तो फिर डेंजर आ जाता। तो मुझे कई लोग मिलते हैं कि स्वामी जी हमने कुंडलिनी को जागृत करने का प्रयत्न किया और कोई कहता है कि शरीर में बाधाएं आ गई, कोई कहता है कि मन आउट ऑफ कंट्रोल चला गया। तो इसीलिए वो डेंजरस होता है,
कैसी बाधाएं आ सकती है शरीर में सर?
स्वास्थ्य गड़बड़ हो जाता है, इसी प्रकार से मन आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, क्योंकि इतनी बड़ी शक्ति आ गई और उसको हैंडल करने का सामर्थ्य नहीं था, है ना।
ओके।
तो मान लो एक फ्यूज़ है, आप उसमें दस हज़ार वोल्ट डाल रहे हैं, वो फ्यूज़ उड़ सकता है। तो इसीलिए ये जो मार्ग है ये एक क्वालिफाइड टीचर के अंतर के निर्देशन में ही उस मार्ग में कोई चले। तो अपनी तरफ से कोई जाएगा तो फिर वो खतरा मोल ले रहा। और एक और खतरा है अहंकार। भाई अब शक्तियाँ आ गई तो अहंकार भी आ गया, हम तो पानी पे चल सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं, और अहंकार जो है वो फिर आध्यात्मिक क्षेत्र में वो गिरा देता है।
हम्म।
तो उसके विपरीत है प्रेम का मार्ग। सरल सुखद मार्ग यही भाई, भगति मोरी पुराण श्रुति गाई। तो ये सरल सुखद मार्ग है, प्रेम करो, परम शुद्ध में अपना मन लगाओ तो तुम्हारा मन भी शुद्ध हो जाएगा। और जब मन शुद्ध हो गया तो बस वो जो आनंद चाहिए था, वो जो फोकस चाहिए था, वो जो श्रेष्ठ विचार चाहिए थे, वो ऑटोमेटिक आने लग जाएंगे।
सर पर इसी left hand of God के टॉपिक को लेकर एक और सवाल है आपके लिए सर। बेसिकली kala jadu होता क्या है अकॉर्डिंग टू यू? हम सुनते रहते हैं kala jadu, काला, इन्होंने kala jadu किया इन पे, अम, इन्होंने कोई स्पेल कर दी इन पे, विचक्राफ्ट के बारे में बातें होती है आजकल, ये सब चीज़ें होती क्या है?
अच्छा, वो kala jadu जो है, black magic, वो तो एक एक्सट्रीम हो गया। उसमें क्या होता है कि ये आराधना ये भी तीन गुणों की है, सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण। जो रजोगुणी है वो मनुष्यों की भक्ति करते हैं, जो सत्वगुणी है वो स्वर्ग के देवी देवताओं की भक्ति करते हैं, और जो तमोगुण से युक्त है वो bhoot pret की भक्ति करते हैं। तो आप ऐसी भक्ति पाएंगे कई कई जगहों में, विशेष रूप से आदिवासी समाज में इत्यादि। आप ये पाएंगे कि bhoot pret आदि की भक्ति करते हैं। तो फिर वो भूत को वश में करके और कार्य कराना, जैसे बचपन में प्लानचेट होता था, बच्चे खेलते थे, तो किसी आत्मा को बुला लिया और उससे अपने प्रश्नों का उत्तर मिले।
तो वो जो है लोग उसको सत्य मान लेते थे कि एक आत्मा आई, आत्मा ने ऐसे बता दिया तो वो होगा ही। लेकिन उनको ये विचार नहीं था कि वो आत्मा तो शुद्ध नहीं है जिसको बुलाया। अब आत्मा से आपने पूछा कौन हो तुम, आत्मा ने कहा कि मैं हनुमान हूँ। व्यक्ति ने मान लिया हनुमान आ गए। वो आत्मा धोखा दे रही है, हमारी भक्ति हो इसलिए आत्मा धोखा दे रही है।
हम्म।
तो हमारे गुरुजी ने एक बड़ा मज़ेदार आख्यान बताया।
हम्म।
उनका एक सत्संगी वो ऐसे प्लान सेट करता था, कहता था महाराज जी वो आत्मा आई। ने कहा ठीक है मैं बैठता हूँ साथ में। साथ में बैठे तो आत्मा को बुलाया, तो पूछा कि कौन हो? आत्मा ने कहा मैं हनुमान हूँ। तो महाराज जी ने कहा ठीक है, पर हनुमान तो ज्ञानी नाम अग्रगण्यम, ज्ञानियों के अग्रगण्य है। तो एक व्याकरण का प्रश्न कर दिया आत्मा से। तो आत्मा ने उत्तर दिया अगली बार हमको बुलाओगे इनको साथ में मत बिठाना।
हम्म।
तो ये आत्माएं भी तो धोखा देती हैं।
हम्म।
अब हम उनके साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं तो वो भी हमको परेशान कर सकती है।
कैसे सर?
कैसे? अब कुछ मात्रा में उनके पास ये शक्ति होती है किसी को ओवर पावर कर लें।
फिजिकली?
हाँ, फिजिकली तो देखते ही हैं लोग वश में आ जाते हैं, है ना, किसी पर का स्पेल कास्ट कर दें।
हम्म, हम्म,
तो इसीलिए उस दिशा में जाना ही नहीं चाहिए, वो खतरनाक है।
हम्म,
अपनी शक्ति को इतना बढ़ाएं कि कोई आत्मा हमारे ऊपर प्रभाव न डाल सके।
हम्म। और ये पॉसिबल होता है सर, खुद की शक्ति को पॉइंट तक बढ़ाना ताकि आप में वो ताकत आ जाए।
बिल्कुल करना भी वही है।
हम्म, हम्म।
तो अगर हम इनका सहारा लेंगे तो हमारा मन कमज़ोर हो जाएगा, है ना। तो अगर हम चाहते हैं कि अपने मन को मजबूत बनाएं तो इस साइड को काट दें। और मान लो कि पता चला भी कि कोई ऐसा हमारे साथ करने का प्रयास कर रहा है, तो हम अपनी शक्ति को बढ़ाते चले जाएं, कुछ नहीं कर पाएंगे लोग। अगर हम अपने को स्ट्रांग बनाएंगे, और सबसे बड़ी शक्ति तो भगवान की है, जब हम उससे कनेक्ट कर रहे हैं तो ये छोटी-छोटी शक्तियां क्या करेंगी।